Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. So guys, आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत खास होने वाली है। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ एग्जाम से रिलेटेड जो नई अपडेट आ रही है उनको शेयर करूंगी, साथ साथ आपने जो भी प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चंस पूछे हैं उनके भी आंसर करूंगी। तो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है, वीडियो को फुल और लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। साथ ही जो भी चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर हिट कर दे, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे। तो चलिए गाइस, फिर आज की वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस, आप सभी जानते हैं कि यूपी बोर्ड के टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम से रिलेटेड जो डिसीजन आना था वो आ चुका है। टेंथ स्टैंडर्ड को ऐसे ही प्रमोशन मिलेगा, लेकिन ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के एग्जाम होंगे, बट पैटर्न थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। वैसे तो गाइस ये जो डिसीजन आना था वो एक से दो जून में आना था, लेकिन ये पहले ही आ गया है और एग्जाम कैसे होंगे, कब होंगे, इस पर भी डिसीजन आ चुका है। जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के एग्जाम है वो जून के सेकेंड वीक से स्टार्ट हो जाएंगे और जल्दी इनके एग्जाम कराकर रिजल्ट जो है डिक्लेयर किए जाएंगे। तो गाइस इसी के आधार पर लग रहा है कि हायर education के एग्जाम से रिलेटेड जितने भी मुद्दे हैं उन पर जो डिसीजन आना है वो चार पांच जून से पहले ही आ जाएगा, शायद एक दो जून तक आ जाएगा। वैसे भी आज जो है राज्यपाल की सारे यूनिवर्सिटी के कुलपतियों के साथ मीटिंग है और आज ही ये डिसीजन जो है लॉक कर दिया जाएगा। तो हो सकता है कि कल तक हमें ये जो डिसीजन है वो ऑफिशियल तौर पर देखने के लिए मिल जाएगा। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के एग्जाम पर जो भी डिसीजन आया है ये क्लियर होती है गाइस कि अभी जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं उन्हीं को ही प्रमोशन मिलने के चांसेस हैं, लेकिन जो स्टूडेंट सेकंड ईयर में है उनको प्रमोशन मिलने के चांसेस नहीं है। सेकंड ईयर से यहाँ मेरा मतलब है कि जिन बच्चों को लास्ट ईयर प्रमोशन मिला था उनको प्रमोशन मिलने के चांसेस नहीं है, उनके एग्जाम ही कराए जाएंगे। और जैसे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के एग्जाम का पैटर्न बदल दिया है, शायद उनका भी एग्जाम का पैटर्न जो है वो बदल दिया जाए, लेकिन मुझे चांसेस ज्यादा यही लग रहे हैं कि आप लोगों के एग्जाम होंगे। अब गाइस लास्ट में मैं यही बोलूंगी, जितने भी ऐसे बच्चे जो कि इस साल फर्स्ट ईयर में नहीं है और उनको लास्ट ईयर में प्रमोशन मिला था और अब वो फिलहाल पढ़ाई से को साइड कर चुके हैं, वो वापस से अपनी स्टडी कंटिन्यू कर ले, ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि मेरे हिसाब से उनके एग्जाम होने के चांसेस हैं। जैसा कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के एग्जाम जो है थोड़े से पैटर्न चेंज करके कराए जा रहे हैं, वैसे ही शायद आपके भी एग्जाम जो है वो कराए जाएंगे, आप लोगों को ऐसे प्रमोशन नहीं मिलेगा। और फाइनल ईयर के तो एग्जाम होने ही होने हैं, चाहे कभी भी हो। और फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट से मैं ये कहूंगी कि उनके चांसेस हैं प्रमोशन के, लेकिन फिर भी वो स्टडी के टच में आ जाए। अगर एक परसेंट ये है कि उनके एग्जाम हुए तो एटलीस्ट आपको एकदम से एग्जाम का बर्डन नहीं आएगा। अब गाइस आप लोगों के क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि b.ed 2nd year के एग्जाम कब होंगे। तो मैं इसके बारे में काफी टाइम आंसर कर चुकी हूँ कि आप लोगों के एग्जाम जो है वो अगस्त में होने के चांसेस हैं और अगर जुलाई में इनकेस हुए तो वो लास्ट में होंगे, स्टार्टिंग या मिड में नहीं होंगे। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का कि सीसीएस यूनिवर्सिटी में एग्जाम ऑफलाइन होंगे कि ऑनलाइन होंगे। गाइस सीसीएस यूनिवर्सिटी एग्जाम जो है ऑफलाइन लेती है, ऑनलाइन नहीं लेती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बीएड में जो प्रैक्टिकल है वो एग्जाम से पहले होते हैं या बाद में होते हैं। इसका भी आंसर गाइस मैंने पहले आपको दिया था कि बीएड में जो प्रैक्टिकल होता है वो एग्जाम के बाद होता है, एग्जाम से पहले नहीं होता है।
और प्रैक्टिकल और एग्जाम के बीच में कम से कम पंद्रह दिन का डिफरेंस होता है। अब गाइस आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट कुछ कुछ चीजें एग्जाम में इंग्लिश में राइट कर सकते हैं? तो गाइस आप लोगों को इस बात की फ्रीडम होती है कि आप जो है इंग्लिश में कुछ कुछ चीजें राइट कर सकते हो, लेकिन इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को ये फ्रीडम नहीं होती है, वो हिंदी में चीजें अपने आंसर शीट में राइट नहीं कर सकते हैं। अब गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का है कि क्या एग्जाम में हमें क्वेश्चन लिखने की जरूरत होती है, क्या हम कि सिर्फ क्वेश्चन नंबर लिखकर डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं? तो गाइस मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि आप लोग बिल्कुल फ्री होते हो क्वेश्चन नंबर डालकर आंसर लिखने के लिए। आप लोगों को शॉर्ट, वेरी शॉर्ट, लॉन्ग कहीं पर भी क्वेश्चन को उतारने की जरूरत नहीं है, आप क्वेश्चन नंबर डालकर डायरेक्ट अपना आंसर लिखना स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन क्वेश्चन आप नंबर ना बीच में डालना बड़ा बड़ा, जिससे कि वो दिखे कि अच्छा आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हो। अब गाइस लास्ट क्वेश्चन आप लोगों का एनरोलमेंट से रिलेटेड है कि एनरोलमेंट हमें कब मिलता है, जिन बच्चों के पास नहीं होता उनको कब मिलता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो एनरोलमेंट नंबर है वो आप लोगों को एडमिट कार्ड के साथ में मिल जाता है। एडमिट कार्ड पर आपका एनरोलमेंट नंबर जो है वो लिख कर आता है, जिन लोगों के पास नहीं है उनका। और जो पहले से ही CCS यूनिवर्सिटी में एनरोल स्टूडेंट है उनके पास तो पहले से ही एनरोलमेंट नंबर होता है। तो गाइज ये सारे कुछ आपके क्वेश्चन थे जिनके मैंने आंसर यहाँ पर आपको कर दिए हैं। अब बाकी कोई भी अपडेट होगी तो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी। बाकी आज की वीडियो हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।